हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं for engineering mathematics B S C. सुन, आज मैं आपके सामने topology का सेकंड लेक्चर लेके आया हूं। Topology के अंदर आज जो मैं पढ़ाने वाला हूं वो ये है कि ओपन सेट क्लोज सेट क्या होता है, एंड यहाँ पे जो हमारे पास Neighbourhood का कंसेप्ट है, लिमिट पॉइंट का कंसेप्ट है, derived set है, ये हम यहाँ पे कैसे निकालते हैं किसी भी topology के अंदर, तो वो हम आज वो हम आज आपके सामने डिस्कस करने वाले हैं। तो सुन देखिए, बात करेंगे ओपन सेट के बारे में कि यार ओपन सेट क्या होता है। अगर हमारे पास एक्स टी कोई topological space है, then each member of T is called T open set. हमारे पास टी के जितने भी मेंबर्स होते हैं वो सब के सब हमारे पास क्या होते हैं स्टूडेंट, ओपन सेट होते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे हमारे पास ए बी सी डी एक सेट है, एक्स नॉन एम्प्टी सेट है, इसमें हमने एक topology डिफाइन करी जो टी is equal to हमारे पास रखा phi x A B C D. इस सुनिए हमारे पास topology की तीनों कंडीशन को सेटिस्फाई करता है, फाई भी इसमें है, एक्स भी इसमें है, यूनियन भी इसमें है, इंटरसेक्शन भी इसमें है, जो कि मैंने पहले आपको फर्स्ट वीडियो में बताया था। अगर आपने नहीं देखा तो आई पे जाकर देख लीजिए या लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सुनिए यहाँ पे ये जितने भी एलिमेंट होते हैं टी के, जो कि topology की सभी कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं, उसके जो एलिमेंट होते हैं वो सबके सब हमारे पास यहाँ पे क्या होते हैं सुन, ओपन सेट होते हैं। क्लियर है, ये ध्यान देने की जरूरत है। तो यहाँ पे ओपन सेट क्या होगा, phi x A and B C D. अब बात करेंगे सुन क्लोज सेट क्या होता है। तो क्लोज सेट यहाँ पे क्या होता है, अल्टीमेटली जो क्लोज सेट का कंसेप्ट होता है वो ओपन सेट से निकलता है। तो ओपन सेट का जो कॉम्प्लीमेंट होता है वो हमारे पास क्या होता है सुन, क्लोज सेट होता है, राइट। जैसे ये हमारे पास ओपन सेट है तो यार इसके क्लोज सेट क्या होंगे, इसका कॉम्प्लीमेंट, इसका कॉम्प्लीमेंट, इसका कॉम्प्लीमेंट, इसका कॉम्प्लीमेंट, राइट। जैसे फाइव का कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा सुन, एक्स हो जाएगा। एक्स का कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। अगर आपको ए का कॉम्प्लीमेंट निकालना तो सुन, कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है कि जैसे हम यहां पे निकालना चाह रहे हैं इसका कॉम्प्लीमेंट, राइट। जैसे मैं आपसे बोलूं कि यार इसका कॉम्प्लीमेंट निकालना तो क्या आएगा सुन, एक्स में से इसको माइनस मतलब माइनस कर दीजिए, राइट। तो सुन एक्स हमारे पास क्या है, like A B C D है, इसमें से अगर हम ए माइनस करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा सुन, बी सी डी। तो सुन ये इसका क्या आएगा, कॉम्प्लीमेंट आएगा। जैसे मैं आपसे बोलूं कि यार बी सी डी का कॉम्प्लीमेंट, राइट, तो ये क्या आएगा, x minus B C D, right. तो ये जो x है सेट, इसमें से अगर बी सी डी माइनस करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा सुन, ए आएगा, राइट। तो ये हमारे पास यहाँ पे क्या होगा सुन, क्लोज सेट हो जाएगा, ये इसका क्लोज सेट हो जाएगा, राइट। तो ये ध्यान देने की जरूरत है, जितने भी हमारे पास एलिमेंट होते हैं topology के वो सब ओपन सेट होते हैं और उनके जो कॉम्प्लीमेंट्स होते हैं वो हमारे पास यहाँ पे क्या होता है सुन, क्लोज सेट होते हैं, राइट। ये आपको ध्यान देने की जरूरत है। तो X be the topological space, a subset of X is called a T close set if its complement is open, right. अगर उसका कॉम्प्लीमेंट हमारे पास यहाँ पे ओपन होता है तो वो हमारे पास क्या होता है, क्लोज होता है, या हमारे पास ओपन का जो कॉम्प्लीमेंट होता है वो हमारे पास क्या होता है, क्लोज होता है। हम इसको इस तरह से भी समझ सकते हैं। जैसे हमारे पास यहाँ पे x A B C D जो मैंने अभी बताया आपको, तो सुन phi x A B C and A B C, right. ये हमारे पास क्या हो रहा है, topology बना रहा है, राइट। तो सुन यहाँ पे इसके जितने भी कॉम्प्लीमेंट्स होंगे, फाइव का कॉम्प्लीमेंट, एक्स का कॉम्प्लीमेंट, ए का कॉम्प्लीमेंट, बी सी का कॉम्प्लीमेंट एंड ए बी सी का कॉम्प्लीमेंट, सुन वो हमारे पास क्या हो जाएंगे, इसके closed set हो जाएंगे, राइट। तो ये आपको ध्यान देने की जरूरत है। सो सुन बात करेंगे हमारे पास Neighbourhood के बारे में कि यार Neighbourhood हमारे पास यहाँ पे क्या होता है। Let X be the topological space and let X belongs to S, a subset N of X is said to be the T neighbourhood of X if, मतलब कोई भी हमारे पास सबसेट होगा वो उस पॉइंट का Neighbourhood होगा अगर हमारे पास कोई एक ऐसा ओपन सेट एग्जिस्ट कर जाए जिसके अंदर वो पॉइंट क्या हो रहा, बिलोंग कर रहा हो और वो सेट हमारे पास एन के अंदर क्या कर रहा हो, कंटेन कर रहा हो, तो वो जो सेट होगा वो उस पॉइंट का क्या हो जाएगा, इसमें Neighbourhood हो जाएगा। जैसे अगर हम बाई चांस मैं एग्जांपल देता हूं, देखो मैं यहाँ पे जब भी हम प्योर मैथमेटिक्स को समझने की कोशिश करेंगे तो हम एग्जांपल से बहुत इजीली यहाँ पे समझ सकते हैं और मैं एग्जांपल के थ्रू आपको समझाने की कोशिश करूंगा। मान लीजिए हमारे पास एक्स वन टू थ्री कोई सेट दे रखा है, इस पर हमने एक topology डिफाइन करी जो कि फाइव एक्स और वन है, ये topology की सभी कंडीशन को सेटिस्फाई करता है। अब अगर आपको यहाँ पे ये पूछा जाए कि हमारे पास यहाँ पे Neighbourhood कौन कौन से होंगे, राइट, तो कौन कौन सा सेट इस वन का Neighbourhood होगा, कौन कौन सा सेट है जो टू का Neighbourhood होगा, कौन कौन सा सेट ऐसा है जो कि थ्री का Neighbourhood होगा, राइट। हमें इनके पॉइंट के नेबरहुड्स निकाल रहे हैं, राइट। तो इसमें हम सबसे पहले बात करेंगे कि वन का Neighbourhood यहाँ पे क्या होगा। देखो अल्टीमेटली इससे हमें लेन देना नहीं है, मतलब यहां से है, क्लियर है, पर ये कहीं ना कहीं यूज में आएगा हमारी डेफिनेशन के हिसाब से। तो सुन यहाँ क्या करेंगे, सबसे पहले Neighbourhood ऑफ वन निकालते हैं कि ऐसा कौन सा सेट है जो वन का Neighbourhood है। तो सुन सबसे पहले क्या करना है, इसके वो सभी सबसेट जिसमें वन आ रहा है वो आप निकाल लीजिए। तो सुन एक्स के हमारे पास ऐसे कौन कौन से सबसेट होंगे हमारे पास, एक तो वन होगा, एक हमारे पास वन टू होगा, एक हमारे पास वन थ्री होगा, एक हमारे पास हो जाएगा वन टू एंड थ्री। इसमें ये हमारे पास सबके सब इसके सबसेट हो जाएंगे जिसमें वन कंटेन कर रहा है। अब इसमें हम यहां पे क्या करेंगे, इसके अंदर जो topology हमारे पास डिफाइन है उसके हम देखेंगे कि वन इसमें कहां कहां कंटेन कर रहा है। तो इसमें वन एक्स में भी आ रहा है और इसमें भी आ रहा है। अब ये दो आ रहे हैं, इन दोनों में से अगर कोई भी हमारे पास एक ऐसा मिल जाए जो कि इनमें कंटेन कर जाए तो यार वो सब के सब सेट हमारे पास क्या हो जाएंगे, वन के Neighbourhood हो जाएंगे। तो हम जानते हैं कि सुनिए यहाँ पे जो वन है ये इसके अंदर भी कंटेन करता है, इसके अंदर भी करता है, इसके अंदर भी करता है और इसके अंदर भी करता है। इसका मतलब ये सब के सब हमारे पास जो सेट होंगे ये वन के क्या हो जाएंगे सुन, Neighbourhood हो जाएंगे। अगर आपको अब देखना है कि यार टू का Neighbourhood क्या होगा, तो हम क्या करेंगे सुन, वो सभी एक्स के सबसेट निकालेंगे जिसके अंदर हमारे पास क्या आ रहा है सुन, टू आ रहा है, राइट। तो एक काम करता हूं मैं टू के सभी हमारे पास यहाँ पे सबसेट निकाल लेता हूं जो कि मतलब टू को कंटेन कर रहा है। तो इसमें एक तो हमारे पास टू आ जाएगा, एक हमारे पास टू थ्री आ जाएगा, एक हमारे पास वन टू आ जाएगा, एक हमारे पास यहाँ पे एक्स आ जाएगा, राइट। अब इसमें हम देखते हैं कि इस topology में ऐसा कौन सा सेट है जिसमें टू कंटेन कर रहा है। तो भाई साहब हमारे पास एक ही है जो कि एक्स है, इसके अंदर टू कंटेन करेगा। अब भैया एक ही है तो यार ये एक्स जो है ये किसमें हमारे पास आ, मतलब इसके आ, ये जो सेट एक्स है ये किसमें कंटेन कर रहा है, है ना, मतलब किसका सबसेट होगा ये या कंटेन करेगा। तो सुनिए सिर्फ एक्स में कंटेन करेगा, बाकी किसी और में कंटेन नहीं करेगा। मतलब ये जो वन टू थ्री होगा, मतलब ये जो एक्स होगा, एक्चुअली यही तो हमारे पास एक्स है, यही हमारे पास टू का क्या हो जाएगा, Neighbourhood होगा, इसके अलावा नहीं होगा। भाई साहब ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, क्योंकि हमारे पास ऐसा कोई भी topology में सेट नहीं है जो कि इनमें कंटेन कर रहा है। ये ध्यान देने की जरूरत है, मतलब ये देखने की जरूरत है कि टू उधर भी होना चाहिए और वो जो है वो इनमें क्या करना चाहिए, कंटेन करना चाहिए, है ना, तभी हमारे पास नेबरहुड होगा। इसमें एक और एग्जांपल यहाँ पे हम देखते हैं कि थ्री का नेबरहुड क्या होगा, इसको समझने की कोशिश कर, देखो समझ में आएगा, टेंशन ना लो। इसमें क्या करेंगे हम वन टू थ्री जो हमारे पास एक्स सेट दे रखा है इसके वो सभी सबसेट लेते हैं जिसमें थ्री कंटेन कर रहा है, राइट। तो हम क्या करेंगे इसमें एक तो थ्री आएगा हमारे पास, then एक हमारे पास वन थ्री आएगा, एक हमारे पास टू थ्री आएगा, राइट, एक हमारे पास वन टू थ्री आएगा, राइट, मतलब एक्स आ जाएगा, राइट। अब हम क्या करते हैं, topology लेते हैं। इसमें इस topology में देखते हैं कि यार हमारे पास कौन सा ऐसा सेट है जिसमें थ्री कंटेन कर रहा है। तो भाई साहब एक सी है, इसके अलावा तो कोई है ही नहीं जिसमें थ्री कंटेन कर रहा है। अब आपको देखना है कि ये जो एक्स है ये इनमें किस में कंटेन कर रहा है, तो यार इसमें खाली इसमें ही कंटेन कर रहा है भाई, यही तो एक्स है, इसमें कंटेन करेगा। तो यार जो वन टू थ्री सेट होगा ये एक्स, ये थ्री का क्या हो जाएगा सुन, नेबरहुड हो जाएगा, राइट। इसमें मैं एक और चीज बताना चाह रहा हूं कि यहाँ पे हमारे पास जो नेबरहुड निकालने का एक कंसेप्ट होता है और इसकी एक डेफिनेशन होती है, वो होती है सुपर सेट की डेफिनेशन। सुन वो क्या होती है वो भी मैं आपको समझा देता हूं। इसमें जैसे आपको बोला जा रहा है कि यार हमारे पास जो थ्री एलिमेंट है उसका मतलब ऐसा कौन सा सेट होगा जो उसका नेबरहुड होगा, राइट। तो आपको क्या करना है यहाँ पे कि इसमें जो भी हमारे पास सबसे पहले इसके थ्री के यहाँ पे सबके सब क्या कर दीजिए, सबसेट निकाल दीजिए इस एक्स से, राइट। अब क्या करिए सुन, इस topology में जाइए और इस topology में देखिए कौन सा ऐसा सेट है जो कि थ्री कंटेन कर रहा है। तो यार हमारे पास एक्स ही है, राइट। अब इस एक्स के सुपर सेट देखिए कि ऐसा कौन से सुपर सेट है जो कि यहां पे हमारे पास अवेलेबल है। तो यार एक्स का सुपर सेट हमारे पास खुद एक्स ही होगा, इसके अलावा कुछ नहीं होगा, इसलिए यहां पे इसका जो नेबरहुड होगा वो हमारे पास वन टू थ्री होगा, थ्री का नेबरहुड, राइट। ये ध्यान देने की जरूरत है, है ना। जैसे मैं आपके सामने वन का एग्जांपल देता हूं इस दूसरी डेफिनेशन के हिसाब से, राइट। तो यार मान लीजिए हम वन के बारे में बात करते हैं तो हम क्या करेंगे, इसमें वन के यहाँ पे सबसेट लेंगे, राइट। तो वन आएगा, वन टू आएगा, वन थ्री आएगा एंड सुन यहाँ पे हमारे पास वन टू थ्री आएगा, राइट। अगर हम ये देखते हैं सो सुन इस topology टी में ऐसा कौन सा एलिमेंट है जो वन कंटेन कर रहा है, तो यार हमारे पास एक्स और वन ऐसे यहाँ पे एलिमेंट आ रहा है जिसमें वन कंटेन कर रहा है। अब दोनों के हम सुपर सेट लेंगे तो सुन एक्स का सुपर सेट तो खुद एक्स हो जाएगा और वन के सुपर सेट में हमारे पास ये सभी आएंगे, राइट। ये भी हमारे पास सुपर सेट आएगा, ये भी आएगा, ये भी आएगा, ये भी आएगा। तो सुन ये सब के सब हमारे पास वन के क्या हो जाते हैं, नेबरहुड हो जाते हैं। ये दूसरी डेफिनेशन से हम इसको समझ सकते हैं, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं। सो सुन बात करेंगे लिमिट पॉइंट के बारे में कि यार लिमिट पॉइंट का कंसेप्ट क्या होता है topology के अंदर। तो एक्स टी अगर हमारे पास कोई भी topological space है and A be the subset of X, मतलब एक्स जो है उसका ए कोई सबसेट है, तो एक कोई एलिमेंट जो कि एक्स का है वो उस सेट ए का या सबसेट ए का लिमिट पॉइंट होगा अगर every open neighbourhood of X contain a point A other than X, मतलब उस एक्स के अलावा दूसरा पॉइंट क्या करना चाहिए उसके नेबरहुड के अंदर कंटेन करना चाहिए। अगर ऐसा होगा तो वो उसका क्या हो जाएगा सुन, लिमिट पॉइंट होगा। आप देखो डेफिनेशन तो बहुत भारी है, पर इसको अगर हम एग्जांपल से समझेंगे तो आपको दो मिनट में समझ में आएगा। पर इसमें बताना चाह रहा हूं लिमिट पॉइंट एंड नेबरहुड का कंसेप्ट अगर आपको समस्या दे रहा है तो आप आई पे जाके मेरा सेट थ्योरी का वीडियो देख लीजिए, उससे थोड़ा कुछ कंसेप्ट समझ में आएगा। वैसे topology में थोड़ी डेफिनेशन और कंसेप्ट हल्का सा डिफरेंट होता है because यहाँ पे चीजें थोड़ी अलग होती है ना। मैं आपको एग्जांपल के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूं कि हमारे पास यहाँ पे लिमिट पॉइंट कैसे निकालते हैं। सुनो, हमारे पास x A B C D हमारे पास कोई सेट दे रखा है और इस पे हमने एक topology डिफाइन कर रखी है, राइट, है ना।
अब ध्यान दीजिए, हमारे पास एक कोई सेट दे रखा है बी सी डी जो कि इस एक्स का सबसेट है, राइट, है ना। अब इस बी सी डी का हमारे पास ये पूछा जा रहा है कि इसका कौन कौन लिमिट पॉइंट होगा। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस बी सी डी का लिमिट पॉइंट ए भी हो सकता है, बी भी हो सकता है, सी भी हो सकता है और डी भी हो सकता है। तीनों में से, चारों में से कोई भी हो सकता है। अपन को एक एक करके चेक करना पड़ेगा कि साला कौन कौन इसका लिमिट पॉइंट है। तो हम बात करेंगे कि यार ए हमारे पास इसका लिमिट पॉइंट है कि नहीं है। तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं। क्या करेंगे, A belongs to X then open neighbourhood of A R, हमारे पास वो सभी इस topology के एलिमेंट जिसके अंदर ए कंटेन हो रहा है उसको हम क्या कर लेंगे, एक बार पकड़ लेंगे। तो यार ये आ रहा है, ये आ रहा है एंड ये आ रहा है, राइट। हमारे पास ये तीन ऐसे हमारे पास एलिमेंट आ रहे हैं topology के जिसमें ए क्या कर रहा है, कंटेन कर रहा है। अब हमें इसका लिमिट पॉइंट निकालना है, तो हम क्या करेंगे, इसका इसके साथ इंटरसेक्शन निकालेंगे। इंटरसेक्शन में ए के अलावा कुछ और पॉइंट कंटेन कर जाएंगे तो काम हो जाएगा। और सबके करने चाहिए, ऐसा नहीं कि खाली एक में कर रहा है। भाई साहब इसमें तो कर जाएगा क्योंकि इसमें ए बी सी डी है, इसमें बी सी डी है, तो इंटरसेक्शन में बी सी डी आ जाएगा, ए के अलावा हमारे पास आर है। पर जैसे हम इसको लेंगे तो इसमें इसका हमारे पास इसके साथ इंटरसेक्शन निकालेंगे तो हमारे पास फाइव आ जाएगा। इसमें कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं आ रहा ए के अलावा, एक ए भी नहीं आ रहा है, सही बात तो देखा जाए, राइट। तो यार ये हमारे पास जो ए होगा वो इस बी सी डी का लिमिट पॉइंट नहीं होगा। मैं फिर से बताना चाहता हूं, ये जो भी जिसमें ए कंटेन कर रहा है इन तीनों का इसके साथ इंटरसेक्शन करें तो ए के अलावा कुछ पॉइंट हमें कम से कम मिलने चाहिए। अगर मिलेंगे तभी ए उसका लिमिट पॉइंट होगा, है ना। तो ए हमारे पास यहां पे लिमिट पॉइंट नहीं होगा। बात करेंगे यार बी हमारे पास लिमिट पॉइंट होगा या नहीं होगा। तो इसमें क्या करेंगे, बी को कंटेन करने वाले हम देखेंगे कि ऐसे कौन से हमारे पास यहां पे एलिमेंट है topology के जिसके अंदर बी कंटेन कर रहा है। तो भाई साहब बी इसमें आ रहा है, है ना, इसमें बी किसमें आ रहा है, इसमें आ रहा है, इसमें आ रहा है एंड इसमें आ रहा है, राइट। इन तीनों में हमारे पास बी कंटेन कर रहा है। अब हम क्या करेंगे, सुन इसके साथ इसका इंटरसेक्शन निकालेंगे। तो बेटा इसके इसके साथ इंटरसेक्शन करेंगे तो बी के अलावा हमारे पास सी डी को इंटरसेक्शन में आ रहा है, राइट। अगर इसके साथ लिखेंगे तो इसके इंटरसेक्शन में बी के अलावा हमें सी मिल रहा है, इसका इंटरसेक्शन लिखेंगे तो बी के अलावा हमारे पास सी मिल रहा है, मतलब बी के अलावा कम से कम एक एलिमेंट तो मिल रहा है। इसका मतलब बी इसका लिमिट पॉइंट हो जाएगा, मतलब इस बी सी डी का बी क्या हो जाएगा, लिमिट पॉइंट हो जाएगा। इसी प्रकार से हम सी पता करेंगे कि यार सी हमारे पास लिमिट पॉइंट होगा कि नहीं होगा। तो सुनो हमारे पास ऐसे सभी एलिमेंट लेंगे जिसके अंदर सी कंटेन कर रहा है, भाई साहब इसमें भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, राइट। अब हम क्या करेंगे, सुन इसके साथ इंटर, क्योंकि हमें इसका इसका लिमिट पॉइंट निकाला, इसलिए हम इसके साथ इंटर, जो भी हमारे पास दे रखा हो उसके साथ इंटरसेक्शन करना, ये ध्यान देने की जरूरत है, राइट। तो हम क्या करेंगे, सुन इसके साथ इंटरसेक्शन करेंगे तो यार यहाँ पे हमारे पास सी के अलावा क्या मिल रहा है, सुन बी डी मिल रहा है। इन दोनों का इंटरसेक्शन निकालेंगे तो सी के अलावा बी मिल रहा है, इन दोनों का इंटरसेक्शन निकालेंगे तो सुन सी के अलावा हमारे पास क्या मिल रहा है, सुन बी मिल रहा है। तो सी के अलावा हमारे पास कम से कम एक पॉइंट मिल रहा है, मतलब सी हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका लिमिट पॉइंट हो जाएगा, राइट। तो यार ये लिमिट पॉइंट होगा, ये लिमिट पॉइंट होगा। अब बात करेंगे यार डी हमारे पास लिमिट पॉइंट है कि नहीं, तो सुनो हमारे पास यहाँ पे क्या करेंगे, वो सभी एलिमेंट ले लेंगे जिसमें हमारे पास क्या आ रहा है, सुन डी कंटेन कर रहा है, राइट। तो यार डी तो हमारे पास खाली इसमें ही कंटेन कर रहा है और किसी में कंटेन ही नहीं कर रहा है, राइट। अब डी इसमें कंटेन कंटेन खाली एक्स में कर रहा है, बाकी किसी में नहीं कर रहा है। तो इस एक्स का इसके साथ इंटरसेक्शन लेंगे और इसके इंटरसेक्शन में डी के अलावा कुछ और एलिमेंट आने चाहिए। तो इन दोनों के इंटरसेक्शन में डी के अलावा हमारे पास बी सी आ रहा, मतलब हमारे पास कम से कम एक एलिमेंट तो आ ही रहा है, इसका मतलब डी भी हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका limit point हो जाएगा, राइट। सो ये ध्यान देने की जरूरत है। और सुन, ये जो हमारे पास बी सी डी, ये हमारे पास तीनों इसके लिमिट पॉइंट हो रहे हैं और ये खुद ही हमारे पास बी सी डी है, तो सुन ये इसका डिराइव्ड सेट भी हो जाएगा ना। Set of limit point is known as a derived set. तो कभी आपसे पूछे कि बी सी डी का डिराइव्ड सेट क्या हो जाएगा, तो ये खुद ही हमारे पास इसका क्या हो जाएगा, सुन derived सेट हो जाएगा, है ना। इसका एक एग्जांपल आगे मैं आपको बताऊंगा। आगे बढ़ते हैं। सो सुन, बात करेंगे कुछ क्वेश्चन के अंदर कि F lambda where lambda belongs to arbitrary is any collection of closed subset of a topological space X, then intersection. सुनिए हमारे पास इंटरसेक्शन आपसे ये पूछा जा रहा कि intersection of all collection of like F lambda where lambda belongs to arbitrary is a close set. मतलब हमारे पास जो भी closed set का कलेक्शन है उसका इंटरसेक्शन भी आपके पास यहाँ पे क्या होगा, सुन closed set होगा। आपको ये यहाँ पे क्या करना है, प्रूव करना है। तो सुन, बड़ा सिंपल सा कंसेप्ट, हम क्या करेंगे, since F lambda is a close set है ना, where lambda belongs to arbitrary, तो अगर हमारे पास ये क्लोज है तो सुन इसका कॉम्प्लीमेंट जो होगा वो हमारे पास क्या जाएगा, सुन ओपन हो जाएगा। भाई साहब इसका कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा, ओपन होगा बाय the definition. और अगर कॉम्प्लीमेंट ओपन है तो यार वो हमारे पास topology का मेंबर हो जाएगा, राइट, है ना, क्योंकि जो भी हमारे पास ओपन सेट होते हैं वो topology के क्या होते हैं, मेंबर होते हैं। और अगर ये topology का मेंबर हो गया तो हमारे पास थर्ड डेफिनेशन, थर्ड जो प्रॉपर्टी होती है topology की कि आर्बिट्ररी जो हमारे पास यूनियन होता है वो भी उसके अंदर क्या करता है, कंटेन करता है। अगर ये एफ डैश हमारे पास ओपन सेट है तो इसका जो आर्बिट्ररी होगा वो भी हमारे पास यूनियन जो होगा वो भी क्या होगा, उस topology का पार्ट होगा, मतलब वो भी हमारे पास ओपन सेट होगा, राइट। तो यार ये हमारे पास ओपन सेट हो जाएगा, क्लियर है। अब इसमें यहाँ पे हमारे पास डी मॉर्गन जो लो होता है उसके हिसाब से क्या होता है कि जो भी हमारे पास यूनियन ऑफ कॉम्प्लीमेंट दे रखा है तो जैसे हम कॉम्प्लीमेंट को हटाते हैं तो वो क्या हो जाएगा, इंटरसेक्शन हो जाएगा और ये हमारे पास कॉम्प्लीमेंट हट जाएगा, राइट। सो सुनिए हमारे पास ये दे रखा है कि ये ओपन सेट है। अब हम जानते हैं डी मॉर्गन लॉ के हिसाब से कि अगर हमारे पास ये कॉम्प्लीमेंट इसको अगर हम बाहर लें, मतलब पूरा ब्रैकेट के बाहर लें, तो सुन ये यूनियन जो होगा ये क्या आ जाएगा हमारे पास, इंटरसेक्शन होगा। इसका मतलब ये टोटल का टोटल हमारे पास क्या हो जाएगा, सुन ओपन सेट होगा। और ये टोटल का कॉम्प्लीमेंट अगर ओपन सेट हो रहा है तो कॉम्प्लीमेंट हटाएंगे तो यार वो हमारे पास क्या आ जाएगा, सुन closed set हो जाएगा। तो सुन इसका जो इंटरसेक्शन होगा वो हमारे पास क्या आ जाएगा, closed set होगा। इस तरह से हम बहुत इजीली यहाँ पे इसको प्रूव कर सकते हैं। सो सर नेक्स्ट जो हमारे पास थ्योरम एग्जाम में पूछी जाती है वो ये पूछी जाती है कि let F one and F two be the two close subset of topological space X, then उसका जो यूनियन होगा वो भी हमारे पास क्या होगा, closed set होगा। तो यार बड़ा इजी कंसेप्ट है, जो हमने अभी किया था वही कंसेप्ट हम यहाँ पे यूज करेंगे। इसमें यहाँ पे हम जानते हैं कि F one and F two अगर क्लोज है तो इसका जो कॉम्प्लीमेंट होगा वो हमारे पास क्या होगा, ओपन होगा। और अगर हमारे पास कॉम्प्लीमेंट ओपन आ रहा है तो हमारे पास जो सेकंड प्रॉपर्टी होती है कि अगर हमारे पास कोई भी topology के दो मेंबर है तो उसका जो इंटरसेक्शन होगा वो भी उसके उसी का मेंबर होगा। तो इसमें हमारे पास F one dash and F two dash हमारे पास ओपन सेट है तो इसका जो इंटरसेक्शन होगा वो भी ओपन होगा। और डी मॉर्गन से हम जानते हैं कॉम्प्लीमेंट ऊपर जाएगा तो यूनियन हमारे पास जो इंटरसेक्शन होगा हमारे पास यूनियन बन जाएगा, मतलब ये भी हमारे पास ओपन हो जाएगा। और इसका जो कॉम्प्लीमेंट होता है वो हमारे पास क्या होगा, क्लोज होगा। तो इसमें F one union F two का जो कॉम्प्लीमेंट लेंगे तो कॉम्प्लीमेंट हट जाएगा और वो हमारे पास क्या जाएगा, क्लोज हो जाएगा, राइट। तो इस तरह से हम बहुत इजीली इसको प्रूव कर सकते हैं। सो सुन क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन हमारे पास क्या बोल रहा है, ये एक्चुअली थ्योरम है और इस पे बेस कभी कभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है ये वाला कि a subset of topological space is open if and only if it is a neighbourhood of each of its point. देखो ध्यान दीजिएगा कि अगर हमारे पास जब भी हम topology को डिफाइन करते हैं तो किसी न किसी सेट एक्स में डिफाइन करते हैं, राइट। तो एक्स के जितने भी हमारे पास सबसेट्स होते हैं वो अगर topology की तीनों कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं तो यार वो हमारे पास क्या होता है सुन topology होता है, और एक्स ही हमारे पास topological space हो जाता है जो हम जानते हैं। और topology के जितने भी मेंबर होते हैं वो सबके सब हमारे पास क्या होते हैं सुन ओपन सेट होते हैं। अब हमारे पास ये बोल रहा है कि अगर हमारे पास कोई भी सबसेट है एक्स का, अगर वो ओपन है तो उसके जितने भी मेंबर होंगे, एलिमेंट होंगे, वो उस आ, वो सेट जो होगा उसका क्या हो जाएगा, नेबरहुड हो जाएगा। आपको ये प्रूव करना है। सो सुनिए यहाँ पे प्रूफ के बारे में बात करेंगे। Let G be the any open subset of a topological space, then for each x belongs to G and G is subset of G. तो सुनिए बताना चाह रहा हूं कि चूंकि G हमारे पास ओपन सेट है और उसका अगर कोई भी एलिमेंट ले तो ऑब्वियसली वो G में कंटेन करेगा और G जो होगा वो खुद खुद का क्या होता है, सबसेट होता है। तो ये जो G होगा ये X का क्या हो जाएगा, नेबरहुड हो जाएगा। तो ये हर पॉइंट का क्या होगा सुनिए यहाँ पे नेबरहुड हो जाएगा, right. Hence G will be the neighbourhood of its every point. Clear है। अब बात करेंगे सुन कन्वर्स के बारे में। सो सुन अभी हमने यहाँ पे ये प्रूव किया है कि जो हमारे पास ओपन सेट है वो उसके हर एलिमेंट का क्या होता है, नेबरहुड होता है। अब हम यहाँ पे बात करेंगे कन्वर्स का। अगर हमारे पास हर एलिमेंट जी का नेबरहुड है तो जी हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा सुन ओपन हो जाएगा। ये हम यहाँ पे कन्वर्स प्रूव करेंगे। तो सुन यहाँ पे क्या, let subset G of a topological space be the neighbourhood of its every point. हमने मान लिया कि ये इसका हर पॉइंट का नेबरहुड है, तो अब हम ये प्रूव करेंगे कि ये ओपन होगा। तो सुन सबसे पहले हम जानते हैं to prove that G is open, तो हम जानते हैं कि अगर यहाँ पे दो कंडीशन हो सकती है कि जी हमारे पास एम्प्टी हो और जी हमारे पास नॉन एम्प्टी हो। पर हम जानते हैं कि एम्प्टी सेट तो हमेशा ओपन होता है, तो यार तो बाय डिफॉल्ट ओपन हो जाएगा। अगर हम बात करें नॉन एम्प्टी सेट हो, है ना, जी अगर हमारे पास क्या हो, नॉन एम्प्टी सेट हो, तो हमारे पास यहाँ पे there exist x belongs to G such that an open set G x. तो हमारे पास ये बोला जा रहा है कि जो x है वो हमारे पास यहाँ पे क्या है, नेबरहुड है। तो ऑब्वियसली हमारे पास कोई ना कोई ऐसा ओपन सेट कंटेन करेगा जिसके अंदर x जाएगा। तो मान लीजिए वो जी एक्स है, राइट। अगर वो जी एक्स है तो हम जानते हैं कि x belongs to G x और ये जो जी एक्स है ये क्या करेगा सुन जी में कंटेन करेगा। अगर ये जी में कंटेन करेगा तो हम जानते हैं कि हर x के लिए जी एक्स हमारे पास जी में क्या कर जाएगा, कंटेन कर जाएगा, राइट। और अगर ये कंटेन कर गया तो हम जानते हैं कि जो जी एक्स है वो हमारे पास क्या हो रहा है सुन topology का एलिमेंट है। तो हम जानते हैं कि इसका जो आर्बिट्रेरी यूनियन होगा वो क्या हो जाएगा सुन इसके जी के बराबर हो जाएगा, राइट। क्योंकि अब जितने भी हमारे पास यहाँ पे एलिमेंट आएंगे उसका जो यूनियन होगा वो क्या हो जाएगा, जी के बराबर हो जाएगा। एंड अगर जी के बराबर होगा then ये हमारे पास क्या होगा, क्योंकि वो अल्टीमेटली जो भी हमारे पास आर्बिट्रेरी यूनियन होता है वो अगर हमारे पास जी के बराबर रहा तो अल्टीमेटली जी भी हमारे पास यहाँ पे क्या हो जाएगा, ओपन होगा, क्योंकि वो भी topology का मेंबर होगा by the third property of topology. तो यार ये भी हमारे पास क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। और इस तरह से हम यहाँ पे बहुत इजीली इसको हम प्रूव कर सकते हैं कि G is a open set. So sir question देखिए, हमारे पास क्वेश्चन क्या बोल रहा है, let x is equal to A B C and T हमारे पास यहाँ पे क्या दे रखा है, topology दे रखा है। तो आपसे ये पूछा जा रहा कि इस सेट का हमारे पास डिराइव्ड सेट क्या होगा। तो सुन हमारे पास यहाँ पे इसका लिमिट पॉइंट निकालना। तो सुन क्या हो सकता है, इसके जो लिमिट पॉइंट हो सकते हैं वो ए हो सकता है, बी हो सकता है और सी हो सकता है। तो हम देखते हैं कि यार ए इसका लिमिट पॉइंट है कि नहीं है। तो हम क्या करते हैं सुन लिमिट पॉइंट देखने के लिए हमारे पास यहाँ पे वो सभी सेट लेंगे जिसके अंदर ए कंटेन कर रहा था। सुन इन दोनों में ए कंटेन कर रहा।
अगर इन दोनों में ए कंटेन करा तो इसका इसके साथ इंटरसेक्शन ले तो हमारे पास ए के अलावा कुछ और एलिमेंट मिलना चाहिए, राइट। तो इसके अलावा हम देखेंगे यहाँ पे जब इसका इंटरसेक्शन लेंगे तो ए के अलावा हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा सुन, बी सी आ जाएगा, मतलब मिल रहा है। पर सुन जब इसका इंटरसेक्शन इसके साथ लेंगे तो हमारे पास ए भी नहीं आएगा और एम्प्टी आ जाएगा, तो हमारे पास कोई एलिमेंट नहीं मिल रहा है। इसका मतलब यहाँ पे ए जो होगा वो बी सी का लिमिट पॉइंट नहीं होगा, है ना। तो वो हमने यहाँ पे देख लिया, क्लियर है। अब बात करेंगे सुन बी के बारे में कि यार बी इसका लिमिट पॉइंट है कि नहीं है। तो अगेन हम क्या करेंगे सुन, यहाँ पे वो सभी हमारे पास सेट लेंगे जिसके अंदर बी कंटेन कर रहा, तो ये आ रहा और ये आ रहा। अब इसमें इसके इसके साथ इंटरसेक्शन लेंगे तो हम जानते हैं बी के अलावा हमारे पास सी कंटेन कर रहा, इसका इसके साथ इंटरसेक्शन लेंगे तो यार बी सी आ रहा, मतलब बी के अलावा हमारे पास सी कंटेन कर रहा, मतलब ये जो बीसी सेट है इसका बी हमारे पास क्या हो जाएगा, लिमिट पॉइंट हो जाएगा। इस हिसाब से हम देखेंगे कि यार सी हमारे पास लिमिट पॉइंट आ रहा कि नहीं आ रहा, तो सिर्फ वो सभी सेट लेंगे जिसके अंदर हमारे पास सी क्या कर रहा है, कंटेन कर रहा है। अब इसके साथ हम इसका क्या करेंगे, इंटरसेक्शन निकालेंगे। तो इसमें इंटरसेक्शन में सी के अलावा कोई और पॉइंट हमें मिलना चाहिए, तो इसके इंटरसेक्शन में सी के अलावा हमारे पास बी मिल रहा है, इसके इंटरसेक्शन में सी के अलावा हमारे पास बी मिल रहा है, मतलब सभी जो हमारे पास एलिमेंट है उसका इंटरसेक्शन हम लेंगे तो सभी में हमारे पास बी के अलावा या सी के अलावा, जैसे सी के अलावा हमारे पास कोई और पॉइंट मिलना चाहिए, अगर मिल रहा है तो यार वो हमारे पास क्या होगा, लिमिट पॉइंट हो जाएगा। तो सुन यहाँ पे इसका जो लिमिट पॉइंट का सेट होगा वो बी होगा और सी होगा, सुन ए नहीं होगा, मतलब खुद ही खुद का क्या हो जाएगा हमारे पास लिमिट पॉइंट का सेट हो जाएगा, क्योंकि बी और सी के अलावा हमारे पास कोई दूसरा लिमिट पॉइंट नहीं आ रहा। तो इसमें जो जो derived set होता है वो हमारे पास क्या होता है, सेट ऑफ लिमिट पॉइंट। तो इसमें बी सी जो होगा वो हमारे पास क्या होगा, लिमिट पॉइंट का सेट हो जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे इसको करते हैं। सो सुन ये क्वेश्चन आपके लिए कमेंट बॉक्स के लिए, इसका आंसर आप कमेंट करके जरूर बताइए। इसमें topology की पूरी प्लेलिस्ट आपको यहाँ जाके मिल जाएगी, यहाँ जाके मेरे वीडियोस को देख सकते हैं। इसमें अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो और जहां पर शॉर्ट ट्रिक आपको अप्लाई करना नहीं आती है तो मेरा जो नया वाला चैनल उस पर काफी सारी शॉर्ट ट्रिक की मैंने वीडियो अपलोड की, यहाँ जाके देख सकते हैं और यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ जाके आप इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए एंड नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रखिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप सभी को मिलते रहे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इसका आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। Thank you.